हेलो बॉयज एंड गर्ल्स, आप लोग कैसे हो? I have a new identity weekly के पिछले एपिसोड में देखा था मेन कैरेक्टर ने चारों बंदों की अच्छे से खातिरदारी की थी, मतलब अच्छे से कूट दिया था। और फिर मेन कैरेक्टर अपना हाथ साफ करने लगता है और वो देख के एक बंदा बोलता है कि तुम तुम यहाँ पे कौन हो? तो वो सुन के जो मेन कैरेक्टर उनके पास चला जाता है और कहता है मैं तो यहाँ पे एक अच्छा सा नागरिक हूँ जो यहाँ पे पुलिस की मदद कर रहा है, और क्या तुम यहाँ पे उसके बारे में कुछ कहना चाहोगे? तो वो सुन के जो मोटा बंदा होता है एकदम चिल्लाने लगता है और कहता है भले ही तुमने अब हमको मारा पर हम यहाँ पे हमारा क्राइम कबूल करने वाले बिल्कुल भी नहीं है। और फिर दूसरे बंदे से कहता है कि तुम लोग यहाँ से भाग जाओ, भले उसके पास यहाँ पे एबिलिटी है पर वो एक साथ चारों लोगों को नहीं पकड़ सकता। और फिर मैन कैरेक्टर उसको यहाँ पे गुस्से से घूरने लगता है और वो देख के जो मोटा बंदा होता है वो कहता है कि भले ही तुम्हारे पास एबिलिटी है, तुम हम लोगों को मार दो पर तुम यहाँ पे बच के नहीं जा पाओगे क्योंकि जो लॉ है तुमको यहाँ पे पनिश करेगा। और एकदम हंसने लगता है और कहता है अब देखते हैं तुम यहाँ पे क्या कर सकते हो। और फिर मैन कैरेक्टर उससे कहता है कि जो डेथ है वो तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा चीप है। और, और फिर क्विंजू से कहता है कि सारी चीज़ें अब मैं तुम पे छोड़ रहा हूँ। और वो सुनने के बाद मोटे बंदे को कुछ भी समझ नहीं आ रहा। और फिर मैन कैरेक्टर बाहर आ जाता है और बाहर से गेट को बंद कर देता है। और फिर जो पुलिस ऑफिसर होता है वो कहता है कि यहाँ पे अंदर क्या चल रहा है, हम फटाफट जाके उसको यहाँ पे अरेस्ट कर ले। तो वो सुन के मेन कैरेक्टर कहता है उसके यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं, चार लोगों को थोड़ा अभी टाइम चाहिए इसलिए उसको थोड़ा टाइम दे दो। और यहाँ पे जो मोटा बंदा होता है वो कहता है कि वो यहाँ पे हमको छोड़ के क्यों चला गया और उसके माइंड में यहाँ पे क्या चल रहा है। और फिर यहाँ पे क्विंजू अपने डरावने लुक में आती है और वो देखने के बाद सारे लोगों की फट जाती है। और जो मोटा बंदा होता है वो कहता है यहाँ पे आवाज़ किस चीज़ की आ रही है। और जो पहले वाला बंदा होता है वो कहता है मुझे मुझे यहाँ पे इतनी ज़्यादा ठंड क्यों लग रही है। और जो क्विंजू उसके पास जाती है और यहाँ पे कहती है कि हाय, और वो देखने के बाद उस बंदे की पूरी फट जाती है और अंदर से चिल्लाने की आवाज़ आ रही होती है। और फिर हमको रात का सीन दिखाया जाता है और यहाँ पे एक न्यूज़ चल रही होती है और उसमें जो रिपोर्टर होती है वो कहती है कि जो यहाँ पे 153 वाला केस था वो यहाँ पे आज सॉल्व कर दिया है पुलिस ने और जितने भी यहाँ पे सस्पेक्ट थे उनको यहाँ पे अपने घर से पकड़ लिया है। और पुलिस ने जब चारों लोगों को पकड़ा तब यहाँ पे उनके दिमाग की हालत बिल्कुल भी ठीक नहीं थी और फ्यूचर में उनको यहाँ पे हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट दिया जाएगा। और फिर जो डायरेक्टर होते हैं वो कहते हैं कि जो चारों गुनहगार हैं उनकी यहाँ पे दिमाग की हालत बिल्कुल भी ठीक नहीं है और वहाँ पे नॉनसेंस जैसी बातें कर रहे हैं। और फ्यूचर में जो पुलिस है उनके क्राइम की लिस्ट निकालेगी और यहाँ पे लीगल एक्शन लेगी और जितना पॉसिबल हो सके उतना हम उसको यहाँ पे जेल में रखने की कोशिश करेंगे। और यह सारी न्यूज़ मैन कैरेक्टर अपने घर पे बैठ के देख रहा होता है। और फिर मैन कैरेक्टर कहता है गिल्टी फील हो रहा है, मुझे लगता है कि जो डायरेक्टर है और जो देखते हैं उस पर यहाँ पे बिलीव कर लेते हैं।
और फिर अचानक से मैन कैरेक्टर पर क्विंजी आ जाती है और कहती है कि मैंने इस बार यहाँ पे कैसा किया था। तो वो सुन के मैन कैरेक्टर रिप्लाई देते हुए कहता है, तुमने तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छा किया था। तो वो सुन के जो क्विंजी होती है कहती है कि चलो चलो अब मुझे यहाँ पे रिवॉर्ड दो, अगर तुमने यहाँ पे मुझे रिवॉर्ड नहीं दिया तो अगली बार मैं तुमसे बात बिल्कुल भी नहीं करूँगी। और फिर मैन कैरेक्टर को किस कर देती है और मैन कैरेक्टर अपने मन में सोचता है और फिर मैन कैरेक्टर अपने मन में सोचता है इस लाइफ में तो मैं यहाँ पे उसे जीत नहीं सकता। और यहाँ पे जो क्वींस होती है बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाती है और मैन कैरेक्टर को सुला देती है और कहती है कि मास्टर मैं आप वेट नहीं कर सकती। और मैन कैरेक्टर अपने मन में सोचता है ये लड़की यहाँ पे पागल हो चुकी है, ये सच में यहाँ पे इतनी ज़्यादा सीरियस है। और तभी मैन कैरेक्टर उसका हाथ पकड़ लेता है और कहता है कि सिस्टर तुम यहाँ पे क्या कर रही हो, तुम यहाँ पे रुक जाओ। और उसे कहता है कि क्वींसू यहाँ पे एकदम शांत हो जाओ। और फिर मैन कैरेक्टर कहता है मुझे पहले कॉल को रिसीव करने दो, फिर उसके बाद हम बात करेंगे। और यहाँ पे जो क्विंजू होती है थोड़ा गुस्सा कर रही होती है। और यहाँ पे मैन कैरेक्टर कहता है कि लो इस बार तो तुम यहाँ पे लाइफ सेवर हो, तुमने तो यहाँ पे मुझे बचा लिया। और यहाँ पे जो लू होती है वो कहती है कि मिस्टर सो मेरी यहाँ पे मदद कीजिए। और यहाँ पे जो लू है कहीं जा रही होती है और यहाँ पे एक बंदा उसका पीछा कर रहा होता है और यहाँ पे जो लू होती है उसे भाग रही होती है। पर जो बंदा होता है अपने मन में कहता है इस बार तो तुम यहाँ पे मुझसे भाग नहीं सकती। और जो बंदा होता है वो लू का पीछा कर रहा होता है और अचानक से लू को यहाँ पे पकड़ लेता है और यहाँ पे लू चिल्ला रही होती है और कह रही होती है कि यहाँ पे मेरी कोई मदद करो। पर जो बंदा होता है अपने जेब में से कुछ निकालता है और यहाँ पे उसके मुंह पे रख देता है और उसके बाद जो लू एकदम बंद हो जाती है और उसके सामने यहाँ पे कुछ कार आई होती है। और यहाँ पे कोई कहता है हर साल ऐसा कोई बंदा मिल जाता है और यहाँ पे उसको जीने का कोई अधिकार है नहीं। और फिर हमको पता चलता है यहाँ पे मैन कैरेक्टर आया होता है और फिर यहाँ पे मैन कैरेक्टर आया होता है और उससे कहता है तुम्हारी हिम्मत हो चुकी है मेरे लोगों के साथ खेलने की, तो तुम्हारे पास एक ही रास्ता है, मैं तुमको यहाँ पे मार दूंगा। और वो सुनने के बाद जो बंदा होता है अपना नाइफ निकाल देता है और कहता है अगर तुम यहाँ पे मेरे पास आया तो मैं यहाँ पे उसको मार दूंगा। और यार और जो हमारा चैप्टर है वो यहीं पे ख़त्म होता है। अब आगे देखेंगे यहाँ पे मैन कैरेक्टर क्या करने वाला है। और आपको वीडियो पसंद है तो आपको पता है कि आपको यहाँ पे क्या करना है। तब तक के लिए गुड बाय और सायोनारा।